प्रलय आने वाली है, धरती फटेगी और सब कुछ उसमें समा जाएगा। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान के पठानों के घर में आज तक महिलाएं कुछ इस प्रकार से दिखाई देती थी, परंतु बॉलीवुड का pathaan लंगोट का पक्का नहीं दिख रहा है, वो ऐसे दिख रहा है दीपिका जी के साथ। लोगों ने फिल्म को सॉफ्ट पी ओ आर एन ये कहना प्रारंभ कर दिया है। ये डिस्कस करेंगे, परंतु ये वीडियो ना उससे आगे का है थोड़ा सा। शाहरुख वैष्णो देवी के दरबार में पहुंचे, क्यों, वहां पर क्या हुआ और उसके बाद शाहरुख का क्या हुआ, क्या ये कभी बंद होने वाला है, ये देखेंगे आज। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aaj ki Taza Khabar। तो जी शाहरुख का क्या हुआ उससे पहले आज रिलीज़ हुए गाने पर मैं चार शब्द कहना चाहता हूँ। मैं बहुत भरा बैठा हूँ। कुछ हमें तो लूट लिया इश्क वालों ने टाइप था ये गाना। ऋतिक रोशन की फिल्म वॉर के एक गाने की कॉपी लग रहा है। दीपिका जी जो आइटम गाने में कर रही हैं वो डांस तो लग नहीं रहा है, ये मूव्स तो कहीं और अधिक दिखाई पड़ते हैं बेडरूम में। गाना बीच पर है, दीपिका जी ने जो पहना है ना वो उन्हें चुनने का पूरा अधिकार है। बात इन भयानक मूव्स की है। बेडरूम में गाना ये होता तो भी समझ में आ रहा होता, परंतु बीच पर धूप सेकते समय कुत्ता स्थिति सामान्य तो नहीं है, गुड़ के साथ मूंगफली खा लेती। दिक्कत यह भी है कि ये मूव सोसाइटी में नॉर्मल हो जाते हैं और फिर बच्चे इन्हें करते दिखते हैं। अब जी ये तो नॉर्मल नहीं बनाया जा सकता। कुछ लोग कहेंगे कि इसमें इन गानों और मूव्स का क्या दोष है भाई, घर पर बच्चों को संभालो। बात सही कह रहे हैं, माँ बाप का भी रोल होता है और गलती भी, पर रिसर्च कहती है कि जो आप फिल्मी पर्दे पर जो देख रहे हो वो आप असली जीवन में भी कर रहे हो, चाहे सुट्टा मारना हो या यौन हिंसा हो महिलाओं से, या महिलाओं के तीन अंगों पर केंद्रित ये भयानक मूव्स हों, ये डांस तो कहीं से नहीं नज़र आ रहा। और ये गाना अकेला नहीं है, पूरी बाढ़ है इनकी। ऑस्ट्रेलिया में एक भारतीय सिक्योरिटी गार्ड को एक महिला के साथ यौन हिंसा के आरोप में कोर्ट तक घसीटा जाता है। कोर्ट में वो कहता है कि भाई बॉलीवुड से सीखा है मैंने ये सब कुछ। कोर्ट उसे छोड़ देती है। आप इन्फ्लुएंस जो है ना वो सोच सकते हैं। बात यह कि क्यों बनते हैं ये गाने और कैसे नॉर्मलाइज्ड हो जाता है इस प्रकार का डांस। ऐसे ही नहीं होता है, बॉलीवुड आपके ऊपर पूरी रिसर्च करता है, क्योंकि कई प्रकार के प्रतिबंध होने के उपरांत भी भारत तीसरे नंबर पर है नंगी पुंगी फिल्में देखने में। और यह आदत पेंडेमिक के समय खाली बैठे बैठे पिचानवे प्रतिशत से बढ़ी है। लोगों ने स्किल डेवलपमेंट किया है पेंडेमिक में, सबको पता है, लोग देख रहे हैं। शिल्पा शेट्टी जी के पति को भी पता था और बाकी बॉलीवुड को भी पता है। संपूर्ण घपाघप नहीं दिखाया जा सकता, तो कोमल सौम्य माहौल बनाकर वही मूव्स आपके सामने रख दिए जाते हैं और उसका परिणाम आपके बच्चों के साथ ये होता है।
समस्या सेंशुअल गाने से नहीं है, परंतु आइटम नंबर के नाम पर महिलाओं को तीन अंग वाली वस्तु के रूप में प्रेषित करने वाली सोच से है और ऊपर से नीचे तक सब करते हैं इसे, क्योंकि माल इसी में मिलता है।
Abusing women in any form is not correct. I'm somebody who's had item songs in my film, Right. and there has been objectification as a result of that.
Pathaan का आइटम सॉन्ग वल्गर है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं। सोशल मीडिया पर जांच करने के बाद लोगों के पृथक पृथक ओपिनियन में से एक अंश इस गाने को सॉफ्ट पी ओ आर एन कह रहा है। कारण ये लोग जाने या आप लोग, मैं केवल महिलाओं को तीन अंगों में पिरो देने वाले इस भद्दे डांस मूव पर बोल रहा हूं। महिलाओं का अस्तित्व उनके तीन अंगों से अधिक है। आगे चलते हैं। शाहरुख जिस दिन गाना रिलीज होता है उससे पिछली रात को वैष्णो देवी के दरबार में पहुंच जाते हैं। फिर क्या हुआ वो आगे देखते हैं। तो ये आइटम सॉन्ग क्या करता है उसकी डिटेल के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में रेड फाइल्स का एक एपिसोड डाल रहा हूँ, अवश्य देख लीजिएगा, डिटेल्स उसी में है क्योंकि। पर गजब ये कि आज pathaan जी जो है ना वो वैष्णो देवी के दरबार में पहुंचे और ये भी खबर बनी। अब ये pathaan जी का व्यक्तिगत मामला है कि उन्हें कहाँ जाना है, क्या करना है, फिल्म की प्रमोशन के लिए गए या स्वयं माता को मानते हैं इसलिए गए, इससे भी मेरा कोई लेना देना नहीं क्योंकि प्रमाण के साथ मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। परंतु एक इस्लामिक भीड़ शाहरुख के पीछे अवश्य पड़ गई इस कार्य के बाद। गजब की बात यह कि कुछ दिन पहले ही आमिर खान अपने ऑफिस में मूर्ति पूजा और हवन करते दिखे, उन्हें भी एक इस्लामिक डिजिटल भीड़ ने दबोच लिया। ये फुद्दू शादाब चौहान भारत में नेतागिरी कर रहा है, पीस पार्टी का बंदा है। इसने आमिर खान को एक प्रकार से इस्लाम निकाला दे डाला। और भाई साहब मामला ना यहाँ तक आ गया कि ये के आर के जो है ना, ये वीडियो बनाकर आमिर खान अब मुस्लिम नहीं है ये बता रहा था।
मुसलमान बनने से पहले वो हिंदू रहे होंगे या क्रिश्चियन रहे होंगे या बुद्धिस्ट रहे होंगे। कहने का मतलब यह है कि उनका रिलीजन कुछ और था और उस रिलीजन को छोड़कर वो मुसलमान बने थे। तो इससे ये साबित हो जाता है कि कोई भी धर्म गलत नहीं है, एक्चुअली इंसान ही गलत है, बस उसके दिमाग में नई नई खुराफात आती रहती है। और किसी भी इंसान का वही धर्म बिल्कुल सही है जिस धर्म को वो अपने दिल से मानता हो। और मेरी नॉलेज के हिसाब से इस्लाम में ये क्लियर लिखा गया है कि जो आदमी बुत परस्ती करता हो वो मुसलमान नहीं है। तो जिस तरह से आमिर खान ने पूजा की है, मेरे ख्याल में इस्लाम के हिसाब से अब आमिर खान मुसलमान नहीं रहा है। तो इसका मतलब यह हुआ कि पूजा करने के बाद आमिर खान की घर वापसी हो गई है।
यह आदमी अलग लेवल है, पर इसने बात सही कही। स्क्रिप्चर्स के अनुसार बिल्कुल सही कही, पर क्या इससे इस डिजिटल भीड़ को अधिकार मिल जाता है कि आमिर और शाहरुख को गलियाती रहे वो? कुछ दिन पहले आमिर की बेटी की सगाई एक हिंदू नाम वाले लड़के से हुई है, तो अस्तगफिरुल्लाह कह कह कर क्या क्या गालियां दे दी गई हैं, स्क्रीन पर आप स्वयं पढ़ लीजिए, मैं तो नहीं पढ़ पाऊंगा या बोल पाऊंगा, घर वाले भी वीडियो देखते हैं। पर ये केवल दो मामले नहीं हैं और केवल फिल्मों से नहीं है। रूबिका लियाकत ने पीली चुन्नी ओढ़कर ईद की बधाई दे डाली तो ये सपोले उसके पीछे पड़ गए। प्रिंट वालों का पत्रकार शाहबाज अंसार होली खेल ली इस बेचारे ने तो, तो सपोले पिछवाड़ा पकड़कर तैयार हो गए उसे डसने के लिए। ये सैफ अली खान की बेटी सारा अली खान, इसने तो भाई महारत हासिल कर ली है सांपों को गुस्सा दिलवाने में। कभी ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग में पूजा करके, कभी गणेश चतुर्थी मनाकर, कभी केदारनाथ धाम जाकर, कभी आसाम में कामाख्या माई के दर्शन करके, यहाँ तक कि ईद के बाद भी ये बंदी ट्रोल हुई है। ये भीड़ उन मौलानाओं और उलमाओं को सुनती है जिनका बिजनेस फतवाबाजी से चलता है। ए आर रहमान के विरुद्ध फतवा निकाला जा चुका है। हरवंश राय बच्चन ने मधुशाला लिखी थी, उनके विरुद्ध फतवा निकाल दिया गया कि भाई ये आदमी तो मदिरा को प्रेज कर रहा है, इतने फालतू खाली लोग हैं ये। सलमान खान के विरुद्ध फरमान निकाल दिया क्योंकि सलमान ने भाई मैडम टूसाड को परमिशन दी कि भाई मेरा पुतला बना लीजिए, और दीन में इसकी परमिशन नहीं है कि पुतला बनाया जाए। एक मौलानाओं का लव लेटर शाहरुख के विरुद्ध आया और शाहरुख को क्या कहकर बुला रहे हैं ना, ये आप खुद ही पढ़ लीजिए, मैं पढ़ूंगा यूट्यूब बुरा मानेगा। बात यह है कि भाई ये बॉलीवुड के लोग रिलीजन को इतनी कठोरता से नहीं मानते, ये अजमेर भी जाते हैं और काशी भी जाते हैं, जहाँ से आईबॉल्स मिल जाएं, फिल्म प्रमोट हो जाए, वहाँ की राह पकड़ लेते हैं। हालांकि मेरा स्वयं का मानना यह है कि अजमेर शरीफ के चिश्ती के हिंदुओं पर घटिया बयान के बाद हिंदुओं को वहाँ पर नहीं जाना चाहिए, परंतु अंतिम निर्णय स्वयं का होता है, आपको कितना समझना है। हाँ, शाहरुख पर या आमिर पर हमला कुछ पूजा करने पर, ये तो सही नहीं। बाकी बात यदि pathaan की करें तो गाना केवल एक महिला का ऑब्जेक्टिफिकेशन है। आपको ऑब्जेक्टिफिकेशन, उसको वस्तु बनाना पसंद है तो गाने को अपने घर में सभी महिलाओं के साथ शेयर कर सकते हैं। यदि नहीं पसंद है तो इस वीडियो को शेयर करें अंतिम व्यक्ति तक जो आपकी लिस्ट में है। याद रखिए, बिना शेयर करे आप स्वयं का नुकसान करते हैं। बाकी अपने विचार कमेंट्स में हमें बता सकते हैं। सपोर्ट हमें अवश्य करिए यूपीआई और Patreon के माध्यम से। लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है। आप देख रहे हैं Aaj ki Taza Khabar। जय हिंद, जय भारत।